हलो बच्चो आज हम देखने वाले हैं कक्षा सात्वी की मराथी पार्ट दो श्यामचे बंधु पेम का प्रशन उत्तर देखने वाले हैं तो एक्स्प्लेनेशन वाला वीडियो मने पढ़ा दिया है आपने जरूर देखा होगा अगर नहीं देखा होगा तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो या फिर इस वीडियो के नीचे डिस्क्रूप्शन बॉक्स में लिंक मिल जागा तो आप उसे पहरे देख लेना जो मने एक्स्प्लेन किया हुआ है तो आपको इसका प्रश्ण बहुत ही ईजी लगेगा मतलब आप ईजीली समझ पाओगे उसे ठीक है चले स्टार्ट करते हैं तो क्यूंकि आपका एक्जाम ऑनलाइन होने वाला है तो उसी तरीके से क्वेस्टन दिया गया है ठीक है तो क्रिती वन पुढ़िल उताय आच्या आधारे सुचना प्रमाणे क्रिती करा तो बिल्कुल जैसे आपको आने वाला है उप्शनल वैसे ही है लेख कांचे नाओ लेखक का नाम क्या है तो साने गुरुजी आपको लग लग उप्शन आ सकता है तो आपको याद रखना है दापोली गया था श्याम आट वलेले वचन गंधवती पृत्वी ठीक है चौकटी पूर्ण करा श्यामला थंडिच्या दिवसांत नव मिलना या गोश्टी तो क्या-क्या नहीं मिलता था थंडिके टाइम में जाकेट, मफलर, गरम कोट ये सब श्याम को नहीं मिला था उसके बचपन में खालील फ्रशनांची उत्तर रिहा नवीन पाउस शुरू होने आचा मातिवर काये परिणाम जहेल होतो जब इस तरिक से नवीन पाउस जब बारिश होती है शुरू-शुरू में तो कैसा होता है तो नवीन पाउस शुरू जाला की मातिला रम में सुन्दर गंध ये तो बहुती सुन्दर खुश्बू आती है मिट्टी से अपने भाई के लिए नवीन नया कोट से लवागे जायेगा ऐसा उस ने निश्चा किया था माजा ब्यास व्याकरण अभी थोड़ा सा व्याकरण देखते हैं समानार्थी शवद देखते हैं वर्षा पाउस धग मेग नयन तप्त या उश्न ठीक है तो यहाँ पे क्या है यहाँ पे क्या बोला गया है यहाँ पे देखो वर्षा का मतलब पाउस बारिश होती है धग मेग जो होता है बादल मेग उसको बोलते हैं और यहाँ पे देखते हैं तप्त का उश्न होता है ठीक यह नयन का यह नहीं आएगा नयन तो आँक होता है तो यह नहीं तप्त का उष्ण ठीक है तप्त उष्ण गटात न वश्णारा शब्द ओडखा वा लिहा तो शब्द गटात का बसत नहीं ते सांगा तो इसका क्या होगा इस तरीक से आगा तो देखो यहाँ पे जैसे क्या लिखा हुआ है यहाँ पे आपको क्या एक वच्चन है मतलब क्या है सरो नाम है कि संग्या है वो लिखना है समीरा विनीता त्याने निखिल त्यानी यहाँ पे लिखा गया है त्यानी यह एकच सरो नाम है त्यानी क्या है? सरव नाम है मी साथ पुते त्याने दिला तो अब यहाँ पे साथ पुते क्या है? ये एककच नाम आए साथ पुते क्या है? एक नाम है तो ये क्या है? ये तो संग्या होगा हिमालय सुन्दर प्रसन भव्य तो इसमें से हिमालय क्या है? हिमाला हे कच नाम आए वा बाकी सारे विशेशन आए बाकी सब ये सुन्दर प्रसन भव ये सब विशेशन है और ये क्या है नाम है तो ये क्या है संग्या है लिहने आमी गार्ने वचने तो आमी आमी क्या है सरो नाम आए वा बाकी सारे क्रिया पद या है बाकी सब क्रिया प तो आपको खाली जो है यहाँ पर शब्द उनके अर्थ का उपयोग करना है से रोजगारी होने मरतो रोजगारी होने का मतलब कामा धंधाला लागने काम धंधाला लगना तो इसका वाक्य बनाना है श्याम चे शिक्षन पूर जाले आवर तो एका कमपनित रोजगारी जाला जब श्याम की शिक्षा पूरी हो जाएगी तो उसे कमपनी में रोजगार मतलब जौब मिल जाएगा तो इसका मतलब क्या होता है दोनियातन अश्रू औघंड़े तो इसका मतलब क्या है इसका वाक्वी बनाना है तु बच्चो इसका मैने आप Corn icii ौle अश्रू नहाले काते लिहा श्यामचे डोड़े अश्री नहाले होते तो इसका रिजन लिखना है उत्तर इसका है उत्तर के आगे इस तरीक से डैश कर देना ऐसे उत्तर धाकट्या भावचा कोट शिवुन हातात आलाल आला जवन्याच्या पैशांत सारा खर्च भागला आपन किलेला भावनेने शामचे डोले अश्रुनाले तो जब हाथ में लेता है तो सोच ता है कि देखो मैंने जो पूरा कर लिया जैसे ही कोट यहाथ में लेता है तो उसके आँखों में आऊसु आ जाते हैं माजेमाथ तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि तुम्हाला पाउसार तिन कोण कोण गोश्टी आउड़ा था तो इसका अंसर क्या होगा पाउसाडया तेल मला सरवात आवड़ारी गोश्ट मरजे पहला पाउस पढ़्यान अंतर माती चा यानारा सुगंध त्याज प्रमाडे परस्रेली हीरवन मुसलाधार पाउसात भीजायला वर खेडायला आवड़ते तो यह यह पसंद है मतलब कि यहां पर उचा गया है तुम्हें बारिश में क्या क्या करना क्या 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 करना पसंद है तो यह सारी चीजे पसंद है उसकी मिट्टी के खुश्बू पसंद है और यहां पर पाउस में भीगना खेलना यह सब पसंद है ऐसे आपको भी लिख नाने टीचर रंग कौन सा था हीरवा हरा कारा कि थी उसका रंग यह आपको option आएगा इस तरह के से ठीक है इस तरह किसे आपको option आएगा गुगल फॉर्म पे तो उसका अंसर इस तरीगे से आपको लिखना यहां पर कई सारे आप्शन रहेगा तब को जो राइट आप्शन है वही क्लिक करना है पायाना खूपत होते क्या पैरों में क्या चुब रहा था दगड़ी जो कंकर थे पाणी वाहत होते खड़ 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 ठीक है हमने देखा था इस तरी किसे पानी बहर रहा था और अलग-अलग हमने देखा था कि बादल कैसे गरज रहे हैं वो सब देखा था शाम भावास अरणार होता खाओ खेलने रंगी चित्रा के पुस्त के तो यहां पे बोल रहा है कि शाम भावास अर्णार होता है तो अपने शाम अपने भाई के लिए क्या क्या ला सकता था खाओ खेलने के लिए कुछ और रंगीन पुस्त के यह सब ला सकता था तो उसके पास पैसे नहीं थे नाल्या प्रमानेच मीही हिरीदय घ्यों जात होतों तो यहां पे देखो इस तरी के से ऑप्षन आएगा आपको त्रिव उप्षन चार आप्षन रहेगा आपकी पेपर में तो आपको जो राइट आप्षन है यह लिकना है तो by तो यह लिखना चुछिफ फ़ल्ट्रूप जारै ली शिक्वensor होती तो यहां फ़ल्ट्रूप यहां पे देखो सब्सक्राइब आए इसे थे हमने देखा था कि आई के स्विकष Marka यह फल था, खालिन प्रश्णांची उत्तर लिया, आपको ऐसे भी आ सकता है कि इस तरीके से जो प्रश्ण दिया जाएगा वैसे थोड़ा-थोड़ा लिग दिया जाएगा और आफ्शन दिया जाएगा कहां पे कौन सा भरेंगे, तो ये आपको कुछ इस तरीके से आगा, क्वे दंग होता, मणुन श्यामला चरन्याचे श्रम वाटत नवते, तो इतना खुश था वो कि वो चल रहा था और उसको श्रम का पता यह नहीं चल रहा था, कि महनत भी लग रहा है, मतलब इतना चल रहा था, फिर भी उसके ठकावट नहीं महसूस हो रहे थी, काते लिहा, पहया उतार नसेल मनुन श्याम ज्यान चा घरी राया चा इंत्यानी त्याला जाओ नकू असे माटले, तो यहां पे इसका उत्तर दिया गया है, तो भरपूर पाउसप्रत होता वा पाणियाला फारोड असल्या मूडे पिसाई चा पर्या दुथिडि भरुन वाहत होता, दोनों तरब से मतलब पानी भरा हुआ था इस तरी किसी अभी व्याकरण का थोड़ा देख लेते हैं खालिल शब्दांचा और सागुन वाक्यात उपियोग करा फल्दूप फल्दूप का मतलब क्या होता है फडाला आलेल यशस्वी और इसका वाक्य क्या होगा राम परिक्षेद पहलिया क्रमंकाने पास ज़ाला त्याने अभ्यासा तिल मेनत फल्दूप ज़ाली तो यहाँ फल्दूप का मतलब होता है कि मतलब किसी चीज का रिजल्ट पाना फल मिलना खाली दिलेलिया शब्दांचा विरिद द्वरताचे शब्द चौकटी तून शोधिन लिया तो देखो यहाँ पर इसका क्या करना है हमें इसका विलोम शब्द लिखना है जैसे कि यह सब दिया गया है इसका विलोम शब्द लिखना है तो यहाँ पे देखो यह जो गरम तो यहाँ पे लिखा गरम और क्या यहाँ पे यहाँ पे जैसे धाकटा तो धाकटा इधर लिखा और क्या है यहाँ पे और यहाँ पे जैसे दुरगंद तो दुरगंद और हरवने तो हरवने किदर है इसमें हरवने नहीं है तो इतना इसका क्या होगा गराम इन सब्सक्रा क्या करना है हमें विलोम शब्द लिखना है तो यहां पर देखो नवीन यहाँ पे है तो नवीन का यहाँ पे है देखो यहाँ पे नवीन है तो नवीन की यहाँ पे ऐसे आएगा नवीन ऐसे आएगा और क्या यहाँ पे दुरलक्ष तो यहाँ पे लिखा और विस्मृति तो यहाँ पे लिखा तो अब इसका हम देख लेते हैं एक एक का वि तो आपको याद रखना है कि क्या होगा ठीक है आपल्या सभोवती अने गरी मुले आडलात तुमी द्याना कशा प्रकारे मदद करा तो आपने यहां भी बोला गया कि बहुत सारे गरीब बच्चे होते हैं तो तुम उनके मदद कैसे करोगे किस प्रकार तो क्या क्या देगा यहां पर बताया गया कि इस तरह से कपड़े देंगे खेलने के पुस्तक देंगे जो मारे पास रहेगा जो मारे हम पढ़के आगे बढ़ गए तो आप जैसे अभी सेवंत में एट में जाओगे तो अपनी सेवंत की बहुत गरीब लोगों को देदो आप बड़े हो गए तो आपके कपड़े छोटे ने लगे तो आप गरीब लोगों को देदो कृति पुढ़ी लुता याच्या आधारे सुचना प्रमाणे कृति करा अकृति पूर्ण करा आईने दिली क्या दिया आईने धोतर कोट कोणा साथी शिवुन आणला पुरुषवत्तम के लिए कोट सिला गया था मतलब जो छोटा भाई था श्याम का उसका नाम क्या था प कट पूर्ण करा श्याम ने आणलेला नवीन कोट बगुंत आच्या आई वड़िन आच्या मनात निर्माण जालेले प्रश्ण तो क्या यहां पर बोला गया श्याम जब आता है नवीन कोट लेके बांद के तो कौन-कौन से मन में क्वेश्चन यहां पे होता है माबाप के तो वो क्वेश्चन बताना है तो कौन-कौन सा आया था मन में कर्ज कार लेका उधारी शिवन नाहीना अनलास किसी से उधार तो नहीं लिया ना उधारी में नहीं शिवाया ना फीस में से तो नहीं लिया पैसा यह सारे क्वेश्चन उसके माबाप के मन में आता है और पू तो क्या मन में आता है ऑई क्या भोलती है आई शाम तुझाने मोठा नाई मतल्ब तु एज से बढ़ानी वा शुकुनमोन नाई सिखने से पड़ली के भी बहुत क्वबूल नहीं हो गया पैसे से भी बहुत-बढ़ा नहीं गया तो ये सारे मन आता है आई के मन में योग योग पढ़े aynik तो aynikो डे मतलब सूखा क्या दिया था शड धोतर सदरा तुर धोतर दिया था जब नहांके उठा आता माजल पेंसिल पेंड वही तो क्या बेंसिल हरवणा नाई हमने देखा था ना काते लिहा शाम ने सांगित ले ली हकीकत एकुन आईला गई वरुन आल शाम ने खाऊ साथी दिने ले पैसे खर्च न करता धाकट्या भौला नवीन कोट शिवला होता तो यहां पर आई को क्यों रोना आ गया जब कोट देखती है तो क्योंकि वो सोचती है कि शाम ने खाऊ गये पैसे का जो उसे मिला दिया गया खाने के लिए उसने खर्च नहीं किया बलकि उसने किया अपने भाई के लिए नवीन सद्रा सिलाया कोट सिलाया खालील शब्दान्चा अर्थ सांगुन वाक्यात उपयोग करा तो दवनरे करके होगा यहाँ पे इसका खालील शब्दान अर्थ इसका अर्थ क्या होगा वया वया घलवणे ठीक है तो आपको कई सारे ओफ्शन आएंगे तो आपको जो right option है वही क्लिक करना है ठीक है तो उत्तर कैसे होगा इसका वाक्य बनाना है आपको मी परिक्षेचा अभ्यास केला नहीं मनुन माजे एक वर्ष दवड़ला तो इस तरह किसे आप वाक्य बना सकते हो माजा अभ्यास व्याकरन खाली शब्दान चे वचन बदला वचन एक वचन बहुचन तो चूल का क्या वचन बदल सकते हैं चूली ठीक है पैंसिल का पैंसिली बहुत सारे पैंसिल पैसा पैसे हाथ हाथी होगा ठीक है खालिल वाक्यातिल सरवनाम उडखा मी चूली जवड शेकत बस लो तो यहाँ पे सरवनाम क्या है मी ठीक है तो आपको और कई सारे ओप्शन आ सकते हैं पर आपको जो राइट ओप्शन है वही लिखना है आई त्याने कर्च कर ले नहीं तो यहाँ पे सरवनाम पूछा गया है तो हमें सरवनाम ही बताना है तो सरवनाम क्या है त्याने आता माजी पेंसिल हरवनार नहीं तो यहाँ पे सरवनाम क्या है माजी ठीक है तो हमें यहाँ पे लिख देना है माजे मत तुमी तुमच्या धाकट्या भावा साथी आ बाईनी साथी आपकोनेत भेट वस्तु घेता कोनेत प्रसंगी घेता तो अपने आप भाई भाई भाईन के लिए क्या क्या भेट किया रादी तो इस दिवाली को भी यह दिया तसेच रक्षा बंधन भाव बीजच्या दिवशी कपड़े कीमा चकलेट भेट मरून देतो तो यह आपको ऐसे लिखना है अगर ऐसे आगया एक्जाम में ठीक है तो आई होब कि आपको समझ में आगा कोई भी डावट है कॉमें पूछिए और यह इसके पहले जो आपका वर्ग भूक है ना उसका कोईशन आसर मैंने पहले ही बना दिया है यह तो मैंने आपको इसलिए बना के दिया कि ताकि आपका जो एक्जाम क्योंकि गूगल फॉर्म में होगा तो इसके लिए आपको इस तरीके से ही सब्सक्राइब करना उससे क्या होगा तो आपको त्री ऑफ्शन आएगा ठीक है तो पहला ऑप्शन रहता है तो आल का तो ऑल पे क्लिक करना उससे क्या होगा जब भी मैं कोई निए वीडियो अप्लोड करूँगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मेल जाएगा और आप इसली देख पाओगे ओके वीडियो को पूरा देखना नहीं सुझ में है तो फिर से मुझसे पूछ लेना कोई भी डाउट रहे तो पूछ लेना और वीडियो स्क्रीन शॉट ले लो नोट डाउन कर लेना अपने नोट बुक में या फिर ऐसे ही पढ़ लेना ताकि इसमें एक एक वर्ड का अर्थ दिया हुआ है जो कि आपके एक्जाम में पूछ सकता है है ना और जो जिससे समानार्थी विरुद्धार्थी वो सब बहुत इंपॉर सकती है उसका थिसका लिंक दे दूनगी इस वीडियो के नीचे और जो मने एक्स्प्लैन किया हुआ है न उसका भी लिंक में दे बता देना ओके बच्चो वीडियो को लाइक कर दीजिए